सो, अब देखते हैं कि किस तरीके से हम shear Transformation जो है वो अप्लाई करते हैं। Shear Transformation क्या होती है आपको भी मैं दिखाता हूँ, and then we will see कि हमारे पास क्या उसका आंसर आता है। सो, यहाँ पे shear Transformation अप्लाई करते हैं, 1 2 3, और shear Transformation, shear Transformation apply करते हैं। और मैं डायरेक्टली पहले आपको कोड लिख के दूंगा and then we will see कि ये किस तरीके से अप्लाई हो रही है। बाय द वे ये सारे के सारे कोड्स आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे, so you don't need to worry about this. ये मेरे पास एक रेड वाला ओरिजिनल वेक्टर है और हमने इसे रोटेट किया था लेफ्ट साइड पे, ठीक है। तो ये हमारे पास 45 डिग्री पे रोटेट होने के बाद यहाँ पे आ गया था पहली ट्रांसफॉर्मेशन जो हमने की, ठीक है। अब अगर आप शी-, इसको shear transform करेंगे तो ये इसका ये वाला हाल हो जाएगा। लेकिन शीयर होता क्या है और किस तरीके से हमें नज़र आता है, उसके लिए अगर आप देखें तो हमारे पास एक प्रॉपर वे के अंदर हम पूरे के पूरे shear Transformation को प्लॉट भी कर सकते हैं, लाइक दिस। ये जो है ये बेसिकली हम पूरी की पूरी ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हैं कि जो हमारे डब्बे यहाँ पे देखें आप, सारे के सारे डब्बे इस तरीके से थे, यानी कि वेक्टर स्पेसेस इस तरीके से थी, हमने उन्हें पकड़ के यहाँ पे शीयर कर दिया, यानी कि तंग कर दिया एक साइड पे, दूसरी साइड उसकी लंबी होती गई, यानी कि बॉक्स के हमने रेक्टेंगल बना दिया और उसको साथ में रोटेट कर दिया। And now you can have a look कि पहला वेक्टर हमारा यहाँ पे था, ये अब shear transform होके यहाँ पे आ गया। और यही काम हम करते हैं जब भी किसी किस्म की कोई ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हैं। और यूजुअली होता क्या है, शीयर का मतलब ही ये होता है कि आपकी एक्स की वैल्यू वहीं पे रहे लेकिन वाई जो है राइट साइड पे मूव कर जाए। और यहाँ पे डिपेंड करता है कि कितना मूव कर जाए। अगर आप गौर करें, you can actually choose the value of shear कि कितने शीयर को आपने अप्लाई करना है, यानी कि जो शीयर की वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए। और उसके लिए आप जो ग्रिड है आपके पास उसमें आप चेंजेस भी कर सकते हैं, ठीक है। So for example, uh, let me show you here, यहाँ पे शीयर फैक्टर 1.5 है, मैं इसको 0.5 करता हूँ और इसको मैं रन करता हूँ। लुक, ये बिल्कुल पास पास आ गए, ठीक है। मैंने 0.5 शीयर किया और ये मेरे पास बिल्कुल पास पास आ गए। मैं इसी को 2.5 शीयर पे लेके जाता हूँ, वैल्यू जो है 2.5। अब आप चेंज देखिएगा, ये जो चेंज है आप देखें वो पर्चे से ही बाहर निकल रहा है। इस वजह से मुझे यहाँ पे इसकी वैल्यू लिमिट्स की बढ़ानी पड़ेगी और इसको मैं 20 कर देता हूँ, इसको भी 20 कर देता हूँ। ये बेसिकली डेटा विजुअलाइजेशन के अंदर हमने देखी थी चीज़ें, तो ये अगर आपने नहीं वो पिछले लेक्चर देखे हुए तो आपको प्रॉब्लम होगी। सो इस तरीके से हम शीयर अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। And then I can also do the same thing here, 20 and 20।
सो ये मेरे पास इस तरीके से शीयर अप्लाई हो रहा है। अब आप गौर करें जो पिछली थी हमारे पास वैल्यू, उसका शीयर जो है, यानी कि यहाँ, यहाँ पे जो डब्बे थे वो थोड़े चौड़े चौड़े थे, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, वो पूरी की पूरी स्क्वीज कर गई है। शीयर का मतलब ये होता है कि एक साइड पे स्क्वीज कर जाना, ठीक है। So this is how you can actually draw a shear transformation, and it's actually very easy. Whenever you want to do this kind of transformation, it looks good to view कि आपके वेक्टर के साथ क्या पंगा हो रहा है। एंड अब आप लोग सरप्राइज हो रहे होंगे कि यार ये हमने कहाँ पे अप्लाई करनी है चीज़ें और कहाँ पे नहीं अप्लाई करनी। तो ऑब्वियसली ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये मशीन लर्निंग के लेक्चर के अंदर जो है वो अप्लाई होंगी जब हम वहाँ पे चलेंगे, ठीक है। सो आपको अभी के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सारे के सारे कोड्स जो हैं मैं गिटहब के ऊपर पेस्ट कर रहा हूँ और गिटहब से ही आपको ये सारे के सारे कोड्स जो हैं वो मिल जाएंगे। सो अगर आप गिटहब की रेपोजिटरी पे जाएं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ पे ये मैं कोड जो है वो अपलोड कर दूंगा, and then you can apply your own transformation based on your own skill set.